Hello students, welcome back GAJVAKRA ACADEMY, myself randeepsingh and हम डिस्कस कर रहे हैं class 11th mathematics chapter number 4। अब ध्यान देना है चैप्टर पर। अब हमारा जो नेक्स्ट कंसेप्ट आ रहा है, सॉरी, नेक्स्ट हमारा जो कंसेप्ट आ रहा है एक्सरसाइज 6.3 के लिए। अब जो मेन हम परम्यूटेशन डिस्कस करेंगे ना वो यहां से स्टार्ट होगा। अभी तक जो अपन ने बेसिक्स पढ़ा ना वो परम्यूटेशन तक पहुंचने का एक आपका एक पाथ है। कहने का मतलब हम परम्यूटेशन सीख क्यों रहे हैं, हमें एक नए कंसेप्ट की जरूरत पड़ी क्यों है, वो हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पर जो मेनली परम्यूटेशन का फॉर्मूला होगा, फॉर्मूले से हम यहाँ पर क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। लास्टली हम जो है लैंग्वेज को, वर्ड्स प्रॉब्लम को आ, मतलब एक तरीके से पढ़कर समझकर उससे अपने आंसर बनाते रहे। जैसे कि आप मान लो आपको 3 टर्म्स बोल रहा है या 3 डिजिट्स बोल रहा है, अल्फाबेट्स बोल रहा है, तो इस तरीके से अपन उसको अपने तरीके समझते थे, फिर उसका सॉल्यूशन करते थे। बट यहाँ पर डायरेक्टली आप फॉर्मूला लगा के अपना आंसर निकाल सकते हो। First thing. सेकंड थिंग, आपको यहाँ पर फैक्टोरियल के बारे में पता होना चाहिए। तो फैक्टोरियल का कंसेप्ट जो है वो हमने एक्सरसाइज 6.2 में सीख लिया है। तो अगर आपने नहीं देखा तो एक्सरसाइज 6.2 के लिए लेक्चर आप लास्ट वाला देख लो, उसमें वहां पर मैंने इंट्रोडक्शन पार्ट भी बनाया फैक्टोरियल के लिए, ठीक है। अब जो अपन फॉर्मूला पढ़ने वाले हैं उसे देखना आप। पहली बात तो ये फॉर्मूले का मतलब क्या है, देखो, when we have repetition not allowed। क्या कह रहा हूं मैं आपसे, अभी तक अपन जो कंसेप्ट पढ़ रहे हैं वो आपको पता तो होगा ही कि हम कंसेप्ट पढ़ रहे हैं और कंसेप्ट क्यों पढ़ रहे हैं, उन सब में चीजों में क्या चीजें दे रहे हैं कि रिपीटेशन अगर अलाउड नहीं है। जैसे कि एग्जांपल देता हूं मैं आपको, आ, मैंने लिए यहां पर number N U M B E R, है ना। मैंने आपसे कहा आप नंबर से 3 डिजिट का या फिर 3 अल्फाबेट बोल लो या 3 डिजिट बोल लो, जो आपको सही लगे, 3 डिजिट का एक नंबर बनाओ, है ना, 3 डिजिट का नंबर बनाओ लाइक, और यहां पर मैं बोल रहा हूं रिपीटेशन नॉट अलाउ होना चाहिए। बिल्कुल बारीक से समझना, आपको मैं पीछे वाला जो कंसेप्ट अपने पढ़ा मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल, उससे परम्यूटेशन कंसेप्ट पर जोड़ने की कोशिश कर रहा हूं। आप कहोगे सर यहां पर इनमें से कोई भी नंबर चूज करने के नंबर ऑफ वेज कितने हो सकते हैं, 6। देन एक नंबर यहां पर प्लेस हो चुका है, रिपीटेशन अलाउड नहीं है, तो इसके बाद वो नंबर यहां नहीं आएगा, मतलब वो अल्फाबेट यहां नहीं आएगा। अब आपके पास जो नंबर ऑफ वेज बचे यहां चूज करने के लिए अल्फाबेट 5, फिर आपके पास जो नंबर ऑफ वेज बचे वो कितने बचे आपके पास, 4 बचे, यही हो सकता है। तो 6 मल्टीप्लाई 5 मल्टीप्लाई 4 करके हम बोलते हैं 6 5 ज़ा 30, और ये 120 वेज आपके पास बन सकते हैं इससे। लाइक एग्जांपल मैं दे रहा हूं आपको, एन यू एम बन सकता है, एम बी ई बन सकता है, आर ई एम बन सकता है, ऐसे मतलब कितने 120 बन सकते हैं, ठीक है सर। यही मैं आपसे कहूं।
रिपीटेशन अलाउ है, समझना आप, है ना, रिपीटेशन क्या है, अलाउ है। अब हम क्या करेंगे, अगर रिपीटेशन आपके पास अलाउ है तो हम ये कह रहे हैं आपसे, अगर रिपीटेशन अलाउ है तो आपके पास जो इसी क्वेश्चन का जो सॉल्यूशन बनेगा 3 डिजिट, वो क्या बनेगा, 6 मल्टीप्लाई 6 मल्टीप्लाई 6 यानी कि 206। ये अपन ने लास्ट में डिस्कस कर लिया था, ठीक है। मैं आपसे कह रहा हूं इस फॉर्मूले का यूज करते हुए एनपीआर, इस फॉर्मूले का यूज करते हुए मैं आपसे कहूं परम्यूटेशन का मतलब क्या होता है, अरेंजमेंट। एन का मतलब होता है number of distinct objects in that case. यहां पर नंबर ऑफ डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट की बात करूं तो 1 2 3 4 5 6 है। आर का मतलब क्या होता है, जो आपको चोजन नंबर है, कितने डिजिट बनाने हैं आपको, 3 डिजिट बनाने हैं, ठीक है। इसका एक फॉर्मूला हमें यहाँ पर गिवन है, अभी इस फॉर्मूले का प्रूफ कराऊंगा मैं आपका, अभी इस फॉर्मूले का प्रूफ कराऊंगा, अभी इस फॉर्मूले का मतलब समझा रहा हूं। हमने एक फॉर्मूला पढ़ लिया है एनपीआर, जिसका फॉर्मूला होता है n factorial divide by n minus r factorial. लगा दो, इसका मतलब 6 factorial divide by 6 minus 3 factorial लगा सकता हूं मैं यहाँ पर, यानी 6 फैक्टोरियल अपॉन 3 फैक्टोरियल लगा सकता हूं। मैं ये आपको एक्सरसाइज जो आपकी 6.2 थी उसमें डिस्कस किया था मैंने, इसको सॉल्व करते कैसे हैं, 6 multiply 5 multiply 4 multiply 3 factorial divide by 3 factorial, cancel out हो गया, 6 5 30 और 120, अरे ये तो आंसर सेम आ रहा है, ये तो आंसर सेम आ रहा है। इसका मतलब लास्ट जो अपने मल्टीप्लीकेशन, ये वाला कौन सा मेथड है आपका, मल्टीप्लीकेशन प्रिंसिपल है ना। और ये जो मेथड हम डिस्कस कर रहे हैं नया परम्यूटेशन का, डायरेक्टली फॉर्मूले से आप आंसर निकाल रहे हो। देखो यहां भी 120 वहां भी 120, तो दोनों में कोई अंतर है क्या? कोई अंतर नहीं। अगर आपको मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल मेथड समझ में आता है एग्जाम के एग्जाम में क्वेश्चन रीड करके, तो आप वो अप्लाई कर दो। आपको लगता है परम्यूटेशन ईजी है तो आप परम्यूटेशन अप्लाई कर दो, दोनों में कोई दिक्कत नहीं है, दोनों में आंसर सेम निकल के आएंगे, ठीक है सर। तो यहाँ पर एक चीज निकल के आती है हमारे पास क्या, एनपीआर का जो फॉर्मूला है, बट ये फॉर्मूला है किसके लिए, ये सिर्फ उसके लिए जहां पर नॉट रिपीटेशन हो। इंपॉर्टेंट चीज, इंपॉर्टेंट चीज, इंपॉर्टेंट चीज, जहां पर नॉट रिपीटेशन होगा वर्ड्स का, केवल वहीं पर ये फॉर्मूला आप अप्लाई कर सकते हो नॉट रिपीटेशन की जगह, ठीक है सर। अब इस फॉर्मूले का प्रूफ पढ़ाता हूं मैं आपको। सबसे पहले एनपीआर जो होता है वो एक्चुअल में क्या होता है भाई, जो एनपीआर की वैल्यू है हमारे पास वो एक्चुअल में क्या वैल्यू है हमारे पास सर, इसको हम लिखते हैं फैक्टोरियल की फॉर्म में। इसको हम लिखते हैं किसकी फॉर्म में, फैक्टोरियल की फॉर्म में। कैसे, एन, एन माइनस वन, ठीक है, एन माइनस टू, ठीक है, एन माइनस थ्री, ठीक है, और ये वैल्यू कहां तक चलती जाएगी, ये वैल्यू किसके इक्वल में होती है, एन, एन माइनस वन, मतलब ये किसके इक्वल में होती है, कायदे से एन फैक्टोरियल के इक्वल में होती है। किसके फैक्टोरियल में, एन फैक्टोरियल का मतलब क्या होता है, n, n minus one, n minus two, n minus three, एक एक वैल्यू कम होती जाती है, लास्ट में n minus r minus one. इसकी जगह मैं ये भी लिख सकता हूं n minus r plus one, एक ही बात है दोनों चीजें, ठीक है, इसे समझ में आ गई। अब मैं क्या कह रहा हूं, आप यहां पर ऊपर नीचे इस वैल्यू के लिए, इस वैल्यू के लिए ना मल्टीप्लाई, इसकी वैल्यू के नीचे आप वन मान सकते हो यहाँ पर, है ना, Multiply numerator and denominator by n minus r, n minus r minus one. अरे यार एक मिनट हैंग हो गया थोड़ा सा सिस्टम, चल जा। N minus r minus one, three multiply two multiply one. इसका मतलब क्या हुआ, मैं इसको ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करने की बात कर रहा हूं, यानी एन पी आर जो है उसकी जगह मैं लिख रहा हूं n n minus one, n minus two, n minus three, कहां तक चल रही है value, n minus r minus one multiply n minus r, n minus r minus one multiply three multiply two multiply one, divide में आ जाओ, same thing n minus r, n minus r minus one, three multiply two multiply two multiply one. अब आप थोड़ा सा गौर करना ऊपर, एन फैक्टोरियल का मतलब क्या होता है, ध्यान से समझना। एन फैक्टोरियल का मतलब होता है sir n, n minus one, n minus two, और ये वैल्यू कहां तक चलती जाएगी आपके पास, लास्ट में वैल्यू चलती है वन तक, कहां तक चलती है वन तक। अब आप थोड़ा फोकस करना इस क्वेश्चन पे, है ना। एन माइनस थ्री के बाद ये वैल्यू है n minus r minus one. अब आर वैल्यू कौन सी, ध्यान रखना, आर जो अपन चौजन नंबर करते हैं, अब ये चौजन नंबर जो है आर की वैल्यू से जस्ट आर माइनस वन का मतलब आर से जस्ट पहले वाला नंबर, आर माइनस वन का मतलब क्या हो गया, आर से जस्ट पहले वाला नंबर। फिर मैं पहुंचूंगा एन माइनस आर तक, ये आर माइनस वन मतलब क्या है, आर से जस्ट पहले वाला नंबर है। फिर मैं आर तक आऊंगा, फिर मैं आर माइनस वन तक आऊंगा, और फिर मैं कहां तक चलूंगा, three into two into one तक चलूंगा। अब आप इस चीज को थोड़ा सा फोकस करना, इस चीज को मैं समझाता हूं आपको। ये जो वैल्यू है ना, कायदे सी वैल्यू ये है एन माइनस आर, अगर मैं इसमें से माइनस कॉमन ले लूं, अगर इसमें माइनस कॉमन ले लूं तो ये आर प्लस वन हो जानी चाहिए कायदे से। देखो n minus r minus one. अब इसका मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूं आपसे, ये आर माइनस वन जो है ना वो आर से जस्ट पहले वाली वैल्यू है, और ये आर प्लस वन जो है ये आर के जस्ट बाद वाली वैल्यू है, और फिर three into two into one n यहां तक एंड हो जाता है। एन का मतलब क्या होता है, एन यहां तक एंड हो जाता है। तो इस पूरी वैल्यू की जगह, इस पूरी वैल्यू की जगह मैं एन फैक्टोरियल लिख सकता हूं क्या? हाँ सर। नीचे देखो, अगर ये वैल्यू एन की जगह एन माइनस आर होती तो n minus r minus one, n minus r minus two, और ये भी इसी तरह चलती है three into two into one, यानी नीचे एन माइनस आर का फैक्टोरियल है कायदे से। इस पूरे का मतलब क्या है, एन माइनस आर का फैक्टोरियल है, और ये हमने प्रूफ कर दिया है फॉर्मूला। अब मुझे बताओ, पहली बात तो इस फॉर्मूले को बनाने में किसी को कोई दिक्कत है क्या? देखो वैसे एग्जाम के ना प्रूफ आपसे पूछेंगे नहीं, बट फिर भी आपको पता होना चाहिए किस तरीके से ये फॉर्मुलेशन बन रहा है, है ना। एनपीआर का n factorial divide by n minus r का फैक्टोरियल, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज आप थोड़ा सा यहाँ पे गौर करेंगे, क्या है वो इंपॉर्टेंट चीज कि इस आर की एक लिमिट होती है। क्या लिमिट होती है? आर जो आप चौजन वैल्यू कह रहे हो, जैसे मैंने आपको पीछे बताई, कि ये 6 टोटल नंबर है, इनमें से 3 नंबर मैं चूज कर रहा हूं। अब मैं कितने नंबर चूज कर सकता हूं मिनिममली? सर मैं मिनिमम 0 नंबर चूज कर सकता हूं, है ना। तो आर की वैल्यू 0 के इक्वल हो सकती है और 0 से ग्रेटर होती है, 0 से बड़ी नंबर वैल्यू, लेकिन आर की value always less than N होगी, ऑलवेज लेस देन एन होगी। और लेस देन क्यों, आर के इक्वल भी तो हो सकती है। अगर मैं आपसे कहूं कि 6 नंबर थे नंबर के अंदर N U M B E N के, उसमें से मैं 6 ही नंबर चूज करूं तो, तो ठीक है, आर की वैल्यू 6 के इक्वल भी हो सकती है। तो आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, 0 से एन के बीच में लाई करती है। बताओ समझ में आया क्या? This is your proof, this is your proof, ठीक है। बहुत सारे बच्चों को डाउट रहता है इसके अंदर, NCERT के अंदर दे रखा है, समझ में आता नहीं है, तो ये कंसेप्ट कुछ इस तरीके से है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मैं यहाँ पर एक एक आपको वैल्यूज पुट करके इसमें कुछ वैल्यूज पुट करूंगा आर के लिए। आ जाओ नेक्स्ट स्लाइड पर। अब देखो फर्स्ट तो ये प्रूफ है जो आपके NCERT बुक में रखा है ना, सेम प्रूफ किया है मैंने यहाँ पे ना, जो ये NCERT बुक में दे रखा है वो ये सेम प्रूफ है, ठीक है। अब मैं आपसे ये कह रहा हूं, ये जो एनपीआर हमारे पास फॉर्मूला बना है, इसके लिए हम आर की वैल्यू क्या क्या रख सकते हैं। लेट फर्स्ट केस में मैं कह रहा हूं अगर आर इक्वल्स टू एन हो जाए, एनपीआर है उसकी जगह एन पी एन हो जाए तो क्या होगा, ऊपर तो n factorial divide by n minus n factorial, इसका मतलब n factorial divide by zero factorial. Zero factorial का मतलब याद रखना 1 होता है, इंपॉर्टेंट चीज है। जीरो फैक्टोरियल का मतलब कितना होता है आपके पास, 1 होता है। तो यहाँ पे जीरो से काट मत देना इसको, ठीक है। तो ये जीरो का मतलब 1 हो गया, तो ये n factorial divide by 1 मतलब कि एन फैक्टोरियल आंसर आता है। एन पी एन अगर हो जाए तो आंसर कितना हो जाएगा उसका, वो एन फैक्टोरियल हो जाएगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज, ये आपसे डायरेक्टली एमसीक्यूज में पूछ सकते हैं इस टाइप के क्वेश्चन, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट। अगर मैं कह दूं आर की वैल्यू आपके पास 0 है तो एन पी जीरो की वैल्यू कैसे निकालेंगे, n factorial divide by n minus zero factorial, n minus zero फिर फैक्टोरियल, एन फैक्टोरियल और ये डिवाइड बाय एन फैक्टोरियल, दोनों कैंसिल आउट हो गया, कितना बचेगा आपके पास, 1 बचेगा यहाँ पर, यानी एन पी जीरो की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 1 हो जाएगी, ठीक है सर। नेक्स्ट देखो, अगर फैक्टोरियल मतलब आर ही है वैल्यू तो ये फॉर्मूला होता है लास्ट के अंदर, फिर से बता रहा हूं मैं एक बार, और ये आर की लिमिट होती है। अब मुझे बताओ क्या समझ में नहीं आया, क्लियर है क्या यहां तक सभी को? तो this is the formula for NPR. सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट जो है इस चैप्टर का परम्यूटेशन को लेकर, इसमें मेनली क्वेश्चंस पुट होते हैं वो एनपीआर से होते हैं। इसी तरह कॉम्बिनेशन का भी कंसेप्ट होगा जो एक्सरसाइज 6.4 में देखेंगे, फिलहाल हम परम्यूटेशन की बात कर रहे हैं। और ध्यान रखना परम्यूटेशन किसी को समझ में नहीं आएगा ना तो कॉम्बिनेशन भी नहीं आएगा, क्योंकि दोनों से लिंक है एक दूसरे से। आगे देखते हैं, अब एक थ्योरम नंबर 2 हम डिस्कस करते हैं। अब ये थ्योरम नंबर 2 क्या है सर, बताता हूं। The number of permutations of n different objects taken r at a time when repetition is allowed. मान लो, मान लो रिपीटेशन अलाउ है, रिपीटेशन क्या है, अलाउ है, जैसा कि मैंने आपको बताया था नंबर के अंदर, यही बताया था। हाँ सर, मैं इसमें से 3 वैल्यूज चूज कर रहा था, क्या कर रहा था, 3 वैल्यूज मैं इसमें से चूज कर रहा था, ठीक है।
तो फर्स्ट में 6 नंबर ऑफ वेज हो सकते हैं, सेकंड में फिर 6 नंबर ऑफ वेज हो सकते हैं, थर्ड में फिर 6 नंबर ऑफ वेज हो सकते हैं। इसका मतलब एक्चुअल में आप देखो तो ये 6 के ऊपर पावर 3 है। अब आप इस क्वेश्चन में गौर करो, N U M B E R, number of way, number of alphabets, number of different objects कितने हैं? 6 हैं, यानी 6 इज योर एन, एन 3 जो हम चूज करते हैं, number of, uh, number of chosen जो अल्फाबेट्स है वो कितने हैं आपके पास, आर। यानी कि अगर आपके पास रिपीटेशन अलाउ हो तो फॉर्मूला आपका एन की पावर आर होगा। अभी तक जो हम वैल्यूज लगा रहे थे उसको अपने फॉर्मूले के रूप में कंक्लूड कर लिया है। और व्हेन रिपीटेशन नॉट अलाउ हो तो आप nPr का फॉर्मूला लगाएंगे, n factorial divide by n minus r factorial. यानी कि अब आपको ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली आप फॉर्मूला बेस्ड सॉल्यूशन निकाल सकते हो। मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल से करते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, और इस तरीके से परम्यूटेशन लगाते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, जो आपको आसान लगे वो लगा देना। समझ में आ गया? ठीक है सर। अब इसका एक एग्जांपल दे रहा है ये, नंबर ऑफ वेज पता करना है in which chairman and vice chairman can be chosen from among 12 persons. ठीक है सर, कैसे करेंगे? मैं इसको मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल से बताऊंगा पहले आपको। मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल क्या है कंसेप्ट भाई, आ जाओ। मैंने कहा 2 पर्सन चूज करना है, ठीक है। पहले पर्सन चूज करने के चांसेस कितने हैं मेरे पास? 12 चांसेस है, 12 नंबर ऑफ वेज में से। अब अगर एक पर्सन यहाँ आ गया और रिपीटेशन अलाउ नहीं है, ये बोल रहा है one person can not hold more than one place, का मतलब रिपीटेशन नहीं है, मतलब एक बंदा जो इस पे आ गया वो दूसरे प्लेस में नहीं आ सकता। सेकंड जो प्लेस है उस पे जो बंदा आएगा वो ऑब्वियस सी बात है आपके पास 12 में से जो एक चला गया उसके अलावा होंगे, यानी 11 बंदे बच गए। इसका मतलब 12 मल्टीप्लाई 11, हाउ मच 132, देख लो सॉल्व कर दिया अपन ने ये। और ये रहा nPr का फॉर्मूला, 12 तो टोटल और चौजन नंबर कितने हैं 2, यानी 12 फैक्टोरियल डिवाइड बाय 12 माइनस 2 यानी कि 10 फैक्टोरियल। इसको सॉल्व करोगे 12 into eleven into ten factorial divide by 10 factorial, 12 into 11 आपका आंसर हो गया। मेरा कहने का मतलब है आपको कोई भी कंसेप्ट रटना नहीं है कुल मिला के, समझ रहे हो? मतलब आपको परम्यूटेशन कर रहे हो तो क्यों कर रहे हो वो पता होना चाहिए, मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल कर रहे हो तो कर, क्यों कर रहे हो वो पता होना चाहिए। मतलब परम्यूटेशन एक ही कंसेप्ट है पूरा पूरा मिला के, बस उसके मेथड्स 2-3 दे रखे हैं आप। आया कुछ समझ में? ठीक है, तो दो कंसेप्ट हमने डिस्कस करें और सबसे इंपॉर्टेंट और मान के चलो आप अगर ये क्लियर हो गया आपको तो बस सब कुछ अच्छे से क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ू, इसके आगे देखो permutation when all the objects are not distinct. अब यहां पर कंसेप्ट थोड़ा सा घूमता है भाई, यहां कंसेप्ट थोड़ा सा घूमता है। क्या है भाई, मैंने कहा अभी तक जो अपन परम्यूटेशन पढ़ रहे थे या मल्टीप्लिकेशन पढ़ रहे थे वहां पे मैं बोल रहा था ऑल ऑब्जेक्ट्स आर डिस्टिंक्ट, जैसे number N U M B E R, सारे अल्फाबेट डिफरेंट है एक दूसरे से, है या नहीं है? बिल्कुल। इस बार मैं बोल रहा हूं all objects are not distinct object. Suppose मैं ले रहा हूं रूट, मैं ले रहा हूं यहां पे रूट। अब आप कहोगे सर are, अगर मैं O1 और इसको O2 name दे देता हूं तो R O1 O2 T लिखूं या R O2 O1 T लिखूं, बात तो एक ही, पता थोड़ी कर सकते हो। आप कहोगे सर 1 2 लिखा हुआ है, अरे यार ये तो मैंने लिखा है, वैसे थोड़ी लिखा हुआ है क्वेश्चन के अंदर। तो इन दोनों से एक ही नंबर बनेगा आपके पास, बनेगा नहीं बनेगा? मैं कहूं आपसे O1 R O2 T या फिर कहूं O2 R O1 T, बात तो एक ही, नंबर तो एक ही काउंट होगा ना भाई। अरेंजमेंट जो है उसके अंदर नंबर एक ही काउंट होगा इन दोनों के लिए, तो आप इसको दो दो नहीं बोल सकते। तो अगर आप इसको पीछे वाले मेथड से करोगे ना, पीछे वाले मेथड से, कौन से वाले मेथड से कि मान लो आपको या तो परम्यूटेशन का वो डायरेक्टली मेथड लगाओ या फिर मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल लगाओ, तो वहां आंसर आपका गलत निकल के आएगा। क्यों? क्योंकि वो मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल इस ओ, ओ को और इस ओ को दो अलग अलग अल्फाबेट मानेगा, बट हम नहीं मान सकते ऐसा, दोनों सेम ही है भाई, पता थोड़ी चल सकता है ऐसा, ठीक है। तो यहां पर जो रिक्वायर्ड नंबर ऑफ परम्यूटेशन है वो कैसे निकालेंगे वो बताता हूं कि अरेंजमेंट होंगे कितने एक्चुअल में। अब यहां अरेंजमेंट कैसे होंगे, टोटल नंबर कितना है 4, यानी 4 फैक्टोरियल डिवाइड करेंगे उससे कितको, जो अल्फाबेट रिपीट हो रहे हैं कितने हो रहे हैं 1 एंड 2, तो 2 फैक्टोरियल से क्या कर देंगे इसको डिवाइड कर देंगे। समझ में आया? 4 multiply 3 multiply 2 factorial divide by 2 factorial cancel out, 4 3 ज़ा 12, this is your answer. बताओ समझ में आया क्या? तो ये एक नया परम्यूटेशन निकालना है अपन को, किस मेथड में, जहां पर नॉट डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स हो। बताओ समझ में आया क्या? बताओ समझ में आया क्या? क्लियर है यहां तक? परम्यूटेशन ही है, बट यहां पर मेथड मैंने डिफरेंट यूज किया है, मैं फिर बता देता हूं आपको, मैंने यहां पर मेथड डिफरेंट यूज किया है। क्यों यूज कर रहा हूं ये वाला, और आपको इस तरीके से क्यों समझना है इसको, because यहां पर जो टू वैल्यूज हैं वो क्या हो रही है आपके पास, रिपीट हो रही हैं। क्या हो रही है? रिपीट हो रही है। आगे बढ़ सकते हैं, बिल्कुल सर। नेक्स्ट देखेंगे हम, नेक्स्ट क्या रह गया आपके पास? Okay, the number of permutation of n objects, n objects when p object are the same kind, important चीज, यही पीछे वाला कंसेप्ट है। अगर आपके पास p object जो है वो सेम काइंड है, n तो ऑब्जेक्ट टोटल हो गए, जैसे कि मैं रूट का एग्जांपल ले लेता हूँ, आर ओ ओ टी, एक और ओ ले लो भले, है ना, रूट ओ ले रहा हूं मैं ना। एन तो ऑब्जेक्ट्स हैं, यानी एन कितने हो गए इसमें, 1 2 3 4 5। P objects are the same kind and rest are all different, यानी इसमें सेम कितने हैं, 1 2 3। यहां जब आपको निकालने होंगे नंबर ऑफ परम्यूटेशंस, परम्यूटेशंस का मतलब हुआ number of arrangements, number of arrangements, तो वहां आपको क्या लगाना पड़ेगा, total number means 5 factorial divide by 1 2 3 repetition Jin values की, यानी 3 फैक्टोरियल। ये नया आपके लिए मेथड है एक तरीके से, है ना, नया मेथड है ये। इसके लिए व्हेन आपके पास नॉट डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स हो, 5 multiply 4 multiply 3 factorial divide by 3 factorial cancel out, 5 4 ज़ा 20। बताओ क्या समझ में नहीं आया?
ठीक है क्या? बिल्कुल सर, तो ये 20 हो गया आपके पास नंबर ऑफ वेज निकल के आ गए एग्जांपल के तौर पे, ठीक है। अब इसी को हम बहुत और भी लेंथी रूप से लिख बोल सकते हैं, like number of permutation of n objects where P1 objects are of one kind, P2 are of second kind. ऐसा भी तो हो सकता है कि मान लो R double O T double E ऐसा दे रखा हो तो टोटल 1 2 3 4 5 6 तो फैक्टोरियल ऊपर आ जाएगा, लेकिन नीचे क्या होगा भाई, ओ टू टाइम आ रहा है, एक और ले लो, ई जो है वो ट्रिपल टाइम आ रहा है, यानी कि बहुत सारे नंबर हो सकते हैं जो सेम हो, तो उन सेम वाली वैल्यूज को सबको आपको डिवाइड देना, like 2 factorial multiply 3 factorial, समझ में आया? तो इस तरीके से सॉल्व होगा। This is your fourth theorem, 6 multiply 5 multiply 4 multiply 3 factorial divide by 2 multiply 1 multiply 3 factorial cancel out, 2 2 जा 6 5 जा 30, 32 जा 60 आंसर आएगा। अब बताओ समझ में आया नहीं आया? तो ये जो थ्योरम अपने डिस्कस करी है, थ्योरम 1 से लेके थ्योरम 4 तक, ये एक्चुअल में आपके परम्यूटेशन को डिफाइन करती है। और मेनली जो हम परम्यूटेशन का जो कंसेप्ट समझ रहे हैं ना, वो इसी एक्सरसाइज के अंदर आपको देखने को मिलेगा कि मेनली हम परम्यूटेशन पर डील करेंगे इस एक्सरसाइज, इस एक्सरसाइज के अंदर 6.3 के अंदर। तो मेरे हिसाब से मैंने सारा कंसेप्ट क्लियर कर दिया। NCERT में जितना बेस दे रखा है वो सारा इंक्लूड हो गया, बस आपको एक बार रिवाइज करके और अच्छे सारे कंसेप्ट को समझ लेना है, फिर आप सीधे एग्जाम्पल करो। मैं आपको डेफिनेटली बता रहा हूँ मल्टीप्लीकेशन प्रिंसिपल एंड परम्यूटेशन, आप इन दोनों से हर ईच एंड एवरी क्वेश्चन को इन दोनों से कंप्लीट कर सकते हो, बहुत ही आसान मेथड लगेंगे आपको, ठीक है। नेक्स्ट हम मिलेंगे एग्जाम्पल्स के ऊपर, तब तक के लिए गुड बाय एंड प्रैक्टिस जरूर करना और बुक में टिक मार्क कर लेना अगर आपको नोट डाउन नहीं कर सकता है, कर सकते हो तो। बाकी मेरे हिसाब से नोट डाउन करके विद एग्जाम्पल आप चीजों को नोट कर लो, आपको समझ में आ जाएंगे एक्चुअल में थ्योरम्स क्या कह रही हैं, ठीक है। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर 9 पे, तब तक के लिए गुड बाय।